नमस्ते दोस्तों, मैं Anil Thakar, technician in mechanical department C N W Veraval. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि रेलवे में आईसीएफ कोच के स्थान पर एलएचबी कोच आ रहे हैं। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एलएचबी कोच में लगे सेकेंडरी एयर सस्पेंशन सिस्टम के बारे में, जिसे हम एक डायग्राम की मदद से समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, यह एलएचबी कोच के एयर सस्पेंशन सिस्टम का डायग्राम है। आइए सबसे पहले हम जानते हैं एयर सस्पेंशन सिस्टम के कंपोनेंट्स और फीबा डिवाइस के बारे में। यह है एफपी लाइन यानी फीड पाइपलाइन, जिसमें लोकोमोटिव से सिक्स के जी का सी एम स्क्वायर प्रेशर आता है। और यह बीपी लाइन है यानी ब्रेक प्रेशर लाइन, इसमें भी लोकोमोटिव से फाइव के जी C M square pressure आता है। यहाँ पर एफपी लाइन में without vent hole isolating cock दिया गया है, साथ में एक डर्ट कलेक्टर है। जैसा कि आप सब जानते हैं, डर्ट कलेक्टर का मुख्य कार्य एयर प्रेशर के साथ में आने वाली धूल व मिट्टी आदि को रोकना है। और यह एनआरवी है यानी नॉन रिटर्न वाल्व। इसका कार्य एफपी के सिक्स के जी सी एम स्क्वायर प्रेशर को एयर टैंक में जाने देना है, परंतु वापस नहीं आने देता। इसके बाद यह 150 लीटर का मेन रिजर्वायर टैंक है। इसका कार्य प्रेशराइज्ड एयर को बेलोज तक पहुंचाना है। मेन रिजर्वायर के बाद ये ब्रांच पाइपलाइन है, जिसे दोनों बोगी के साथ कनेक्ट किया गया है। साथ में दोनों बोगी के लिए without vent hole isolating cock भी दिया गया है। यह ब्रांच पाइपलाइन को मेन रिजर्वायर से बोगी वन तक लेवलिंग वाल के साथ कनेक्ट किया गया है। लेवलिंग वाल और ब्रांच पाइप के बीच में दोनों सिरे पर थ्री बाई फोर इंच का फ्लेक्सिबल पाइप फिटेड है। लेवलिंग वाल से एक ब्रांच पाइपलाइन दोनों बेलोज के साथ कनेक्टेड है और दोनों बेलोज के बीच में एक डुप्लेक्स चेक वाल दिया गया है। यहाँ से दो ब्रांच पाइपलाइन फ्लेक्सिबल पाइप के साथ फीबा डिवाइस से कनेक्टेड है और दोनों पाइप में with vent feature isolating cock लगा हुआ है। दोस्तों, यह फीबा डिवाइस है विथ इंडिकेटर। फीबा का मतलब है failure indicator cum brake application device. FIBA device को मेन ब्रेक पाइप के साथ एक ब्रांच पाइप की मदद से कनेक्ट किया गया है और बीच में without vent feature isolating cock दिया गया है। आइए फ्रेंड्स, अब हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे प्रेशराइज्ड एयर सप्लाई होती है। फ्रेंड्स, मेन एफपी लाइन से six K G C M square pressurised air को आइसोलेटिंग कोक, डर्ट कलेक्टर और नॉन रिटर्न वाल्व से प्रसार होकर 150 लीटर के मेन रिजर्वायर टैंक को भरा जाता है। एमआर टैंक से प्रेशराइज्ड एयर ब्रांच पाइप के द्वारा दोनों बोगी के लेवलिंग वाल तक पहुंचता है। लेवलिंग वाल से कंप्रेस्ड एयर एयर स्प्रिंग तक पहुंचता है और बेलोज में लगे 60 लीटर रिजर्वायर को चार्ज करता है। दोस्तों, यह रिजर्वायर 40 लीटर, 50 लीटर और 60 लीटर कैपेसिटी के आते हैं। साथ में कंप्रेस्ड एयर ब्रांच पाइप में जाती है, जो फ्लेक्सिबल पाइप के द्वारा फीबा पैनल के साथ कनेक्टेड है। इस ब्रांच पाइप में डुप्लेक्स वाल दिया गया है। डुप्लेक्स वाल का कार्य जब दोनों बेलोज में प्रेशर डिफरेंस 1.5 केजी पर सीएम स्क्वायर हो तब उसे कनेक्ट करता है। लोडिंग पोजीशन में यह प्रोसेस लगातार चलता है जब तक इंस्टॉलेशन लीवर लेवल पैरेलल हो। दोस्तों, यहाँ तक हमने समझा कि बेलोज में एयर कैसे चार्ज होता है। इसी तरह जैसे ही लोड कम हो जाता है तब लेवलिंग वाल के एग्जॉस्ट से एटमॉस्फेयर में एयर डिस्चार्ज होता है। आइए अब बात करते हैं एयर सस्पेंशन सिस्टम में लगे फीबा डिवाइस के बारे में। दोस्तों, फीबा डिवाइस तीन प्रकार के होते हैं, नॉर्बिम्स, फैवली और एस्कॉर्ट। इनमें से ये है नॉर्बिम्स फीबा पैनल। अगर किसी बोगी के एक या दोनों बेलों में absolute pressure one plus minus zero point one K G C M square से कम होता है तब फीबा डिवाइस एक्टिव हो जाता है और बीपी प्रेशर को एग्जॉस्ट करता है, जिससे गाड़ी में ब्रेक अप्लाई हो जाती है, इंडिकेटर रेड हो जाता है और हिसिंग साउंड आता है। दोस्तों, फीबा डिवाइस एक्टिव होने एक्टिव होने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि फ्लेक्सिबल पाइप में लीकेज या टूटा होना, एयर बेलो रबर पंचर या क्रैक होना, एयर सस्पेंशन लाइन में फेरुल जॉइंट्स का खराब होना या सिस्टम में कहीं भी एयर प्रेशर का लीकेज होना। आइए समझते हैं फीबा डिवाइस को कैसे रीसेट करते हैं। सबसे पहले बीपी प्रेशर एग्जॉस्ट को बंद करने के लिए बीपी लाइन के आइसोलेटिंग कोक को बंद करें, जिससे फॉर्मेशन ब्रेक रिलीज हो जाएगा। रेड इंडिकेटर को दूर करने के लिए फीबा डिवाइस के नॉब को हॉरिजॉन्टली पोजीशन में करें। इंडिकेटर ग्रीन होने के बाद नॉब को वर्टिकल पोजीशन में करें। बीपी लाइन के आइसोलेटिंग कोक को खोल दे। यदि इन रूट में फ्लेक्सिबल पाइप या किसी और रीजन की वजह से फीबा डिवाइस एक्टिवेट हो जाए, उस कंडीशन में बोगी के आइसोलेटिंग कोक को बंद करें, बीपी लाइन के आइसोलेटिंग कोक को बंद करें और गाड़ी को 60 किलोमीटर पर हावर्स की स्पीड लिमिट से नेक्स्ट सीएनडब्ल्यू पॉइंट या डेस्टिनेशन तक चलाए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद।